यूएस के जेनरिक मेडिसिन का जो मार्केट है वो 70 टू 80 बिलियन डॉलर है और उसमें से 30 percent thirty to thirty five percent Indian companies ने कैप्चर कर रखा है, जो यहाँ से वो मैन्युफैक्चर करके यूएस को एक्सपोर्ट करती हैं। अब जब यहाँ से इतने लार्ज वॉल्यूम में मेडिसिन वहाँ पर एक्सपोर्ट होती हैं तो USFDA को ये इंश्योर करना पड़ेगा कि उनके सिटीजन्स को जो भी मेडिसिन मिल रही हैं वो अच्छी क्वालिटी की मिल रही हैं, सेफ्टी है, एफिकेसी है उसमें। और वो इंश्योर कैसे करेंगी? वो इंश्योर करेंगे क्योंकि वो अपने इंस्पेक्टर्स को भेजेंगे कंपनीज में, उनके इंस्पेक्टर्स कंपनीज में चेक करेंगे कि जो सारी चीज़ें हैं वो एज पर गाइडलाइन हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, फिर वो रिपोर्ट देंगे USFDA को। तो आज हम समझते हैं कि ये USFDA actual में ऑडिट कैसे करता है। अगर आप Pharma industry में जॉब करते हैं आपको पता होगा USFDA audit का क्या इंपॉर्टेंस है। अगर आप फार्मेसी स्टूडेंट हैं, अभी आपने अभी इंडस्ट्री में नहीं गए हैं, तो मैं आपके लिए बता दूं कि USFDA audit एक समथिंग लाइक इवेंट है इंडस्ट्रीज में। अगर किसी ने किसी कंपनी USFDA audit successfully pass कर दिया तो आप समझ लीजिए कि उसके लिए काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि उनके बिजनेस के लिए काफ़ी ज़्यादा वो इंपॉर्टेंट होता है। तो USFDA audit कैसे करता है? USFDA पहले इंटीमेट करता था कंपनीज को कि हम आपके यहाँ इस डेट से इस डेट के बीच में ऑडिट करने वाले हैं, मगर बाद में उसको पूरे वर्ल्ड में डाटा इंटीग्रिटी के बहुत सारे इश्यूज मिले, नॉन कंप्लायंस का बहुत इशू मिला। फिर उसको लगा कि कंपनीज को पहले से बता के जाओ कि आ, हम ऑडिट करने वाले हैं, तो वो पहले प्रिपरेशन सारा कर लेती हैं और हमें एक्चुअल सिनेरियो पता नहीं चलता है, तो अब हम सरप्राइज Visit करेंगे। तो सरप्राइज ऑडिट स्टार्ट हुआ, जहां पर USFDA बताता ही नहीं है कि हम कब आने वाले हैं। वो डायरेक्ट गेट पे पहुंचता है, अपना I card दिखाता है और हम बोलता है कि हम USFDA के ऑफिसर्स हैं और हमें ऑडिट करने के लिए आए हुए हैं। ऐसे मेरे साथ दो बार हो चुका हमारे करियर में, जब USFDA का ऑडिट अचानक पहुंच गई कंपनी में और ऑडिट स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पर मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ कि USFDA exactly कैसे इस सारे ऑडिट को मैनेज करता है और क्या क्या एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें। तो सबसे पहले तो जो ये इंटीमेट करने का प्रोसेस था वो तो बहुत सारी जगह पर उन्होंने हटा दिया, ठीक। अब क्या होता है कि वो पहुंचते हैं और उनको चेक करना, मान लीजिए Quality control चेक करना है, Quality control department में चले गए, या फिर उनको मैन्युफैक्चरिंग एरिया चेक करना तो सीधे मैन्युफैक्चरिंग एरिया में पहुंच गए, या फिर उनको एक एक उनमें बंदा, जैसे टीम आई हुई है दो या तीन लोगों की, तो उसमें एक बंदा QMS जो QA department का है वहाँ पर जाके बैठ गया और उसने बोला कि लास्ट वन ईयर के जितने डेविएशन है वो लेके आओ, लास्ट वन ईयर के जितने प्रोडक्ट रिकॉल है वो लेके आओ, लास्ट वन ईयर के जितने सारे इंसिडेंट्स है वो लेके आओ। तो वो सारी चीज़ें वो वहाँ पर मंगाएगा और वहाँ पे बैठ के इवेलुएट करेगा और उससे रिलेटेड जो फ्लोर पे चीज़ें हैं उसको वो चेक करेगा। तो इस तरीके से वो सारी चीज़ों को चेक करते हैं। तो जितनी भी ऑब्जर्वेशन उनको मिलते हैं, जो उनको नॉन कंप्लायंस का मिलता है, वो फिर उनका एक फॉर्म होता है, फॉर्म 483, आपने नाम सुना होगा शायद। तो उसमें वो सारी चीज़ों को वो मेंशन करते हैं। एक उनके पास और फॉर्म होता है फॉर्म 484, जहाँ पर वो वो सारी चीज़ें जो यहाँ से वो लेके जाने वाले हैं फॉर रेफरेंस, मान लीजिए कुछ सैंपल उनको मिला है जो उनको नहीं, वो मतलब ऐसा जो वहाँ पे नहीं होना चाहिए था, या फिर कुछ फोटोग्राफ्स उन्होंने लिए या फिर कुछ documents लिए हैं, तो वो सब उनको लेके जाना है। तो वो सब उनको उस 484 में सब मेंशन करना होता है कि हम क्या क्या आपके कंपनी से हमने कलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो 483 एंड 484 ऑडिट कंप्लीट होने के बाद लास्ट डे पे कंपनीज के जो हायर अथॉरिटीज होती हैं, जो डायरेक्ट USFDA के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं, उनको 483 या 484 दे देते हैं कि आपकी कंपनी में हमने ऑडिट किया और आपके हमको ये ऑब्जर्वेशंस मिले हैं, अब इस पर आप अपने करेक्टिव एंड प्रिवेंटिव एक्शन हमको प्रोवाइड करिए, ठीक है। तो अब एक EIR establishment inspection report बना के वो USFDA को सबमिट करते हैं। कौन? इंस्पेक्टर। और 483 यहाँ पे दिया हुआ है। <clears throat> तो USFDA की जो हायर अथॉरिटीज़ होती हैं वो इनके EIR जो रिपोर्ट मिलता है वो, और जो ऑब्जर्वेशन देने के बाद जो कापा और रिस्पांस जो वो देते हैं वो, उसका एवेल्युएशन करने के बाद अगर वो कंप्लाई कर जाता है, अगर जो भी ऑब्जर्वेशन उसने दिया था वो फिर कंपनी ने अपने कापा के थ्रू उसको कंप्लाई कर लिया है, देन कोई इशू नहीं है, फिर वो क्लोज हो जाएगा ऑब्जर्वेशन। बट अगर वो कंप्लाई नहीं किया है तो फिर उनको वार्निंग लेटर देंगे, क्योंकि अगर कोई सिग्निफिकेंट ऑब्जर्वेशन है तो फिर वार्निंग लेटर इशू करेगा। वार्निंग लेटर में फिर USFDA बोलेगा कि आपको विद इन फिफ्टीन डेज या फिर जो वो टाइम लिमिट देगा उसमें आप कंपनीज को उसको रिप्लाई करना है, रिस्पॉन्स लेटर देना है और उसमें उसको उन चीज़ों को एड्रेस करना है कि वो कैसे करने वाले हैं। अगर वो फेल होते हैं तो उन पर इंपोर्ट अलर्ट लगा देंगे या फिर जो भी उनको पेनल्टीज लगानी है वो लगा सकते हैं। तो ये कंपनीज के पास पहुंचता है वन लेटर, वन लेटर के बाद कंपनीज को रिस्पॉन्स लेटर देना पड़ता है। रिस्पॉन्स लेटर देने के बाद रिस्पॉन्स लेटर देने के बाद फिर USFDA को कंपनीज बोलते हैं कि आप हमारे यहाँ वापस ऑडिट कर सकते हैं। फिर वो वापस आते हैं, ऑडिट करते हैं। ऑडिट करने के बाद अगर उनको सब कुछ ठीक मिलता है उसके बाद फिर वो उस वन लेटर के एक रिपोर्ट बनाएंगे और रिपोर्ट बनाने के बाद उसको वो क्लोज कर देंगे। तो इस तरीके से पूरा ये प्रोसेस चलता है जहां पर USFDA audit करती है इस तरह से कंपनीज में, केवल इंडिया में नहीं और ऑल ओवर द वर्ल्ड में। ये फॉर्म फोर एटी थ्री जो ऑब्जर्वेशंस होते हैं, जो वार्निंग लेटर होते हैं, ये डायरेक्ट USFDA अपने वेबसाइट पे पब्लिश कर देती है। किसी भी इंडियन कंपनी का अगर आपको वार्निंग लेटर देखना है तो USFDA के वेबसाइट पे जा सकते हैं और वहाँ आपको आपके कंपनीज के इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड के जितनी कंपनीज को जो जो वार्निंग लेटर दिया हुआ है वो सब कुछ आपको वहाँ पे मिलेगा। जो भी ऑब्जर्वेशंस थे वो पब्लिक होता है, वो सबके लिए ओपन होता है, आप जाके वहाँ पर उसको देख सकते हैं। तो आई होप कि इस वीडियो से आपको ये क्लियर हुआ होगा कि USFDA एक्चुअल में ऑडिट कैसे करता है। और अगर आप फार्मेसी स्टूडेंट हैं तो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, और अगर आप प्रोफेशनल हैं, आपने ऑडिट फेस किया है, तब तो आप मेरी बातों से रिलेट कर सकते हैं। अगर आपने फेस नहीं किया है तो हो सकता है कि आप फ्यूचर में करेंगे। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस होता है। Thank you very much.